तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास का उर्दू पढ़ने वाले हैं, जिसमें से टेंथ क्लास के उर्दू का जो दरख्शा बुक है उसमें से मैं आप लोगों को 16 चैप्टर तक ऑलरेडी कंप्लीट करा चुकी हूँ और आज के इस वीडियो में हम लोग तीन चैप्टर कंप्लीट करेंगे, यानी कि 17 से लेकर 19 तक, 17, 18, 19, तीन चैप्टर आज के इस मात्र एक वीडियो में कंप्लीट हो जाने वाला है। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मज़ा तो बहुत ज़्यादा आएगा क्योंकि तीनों जो चैप्टर है ना, ये नज़्म यानी कि कविता है। इस नज़्म में क्या क्या बताए हैं इस नज़्म के शायर, वो आप लोगों को पता चलेगा। मतलब बहुत ही मज़ेदार ये तीनों चैप्टर है, प्लस इंपॉर्टेंट भी है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि इन तीनों चैप्टर से बहुत सारे क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाते हैं। कहाँ कहाँ से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और किस तरह से पूछे जा सकते हैं, ये मैं आप लोगों को बताते चलूँगी और आप लोग ध्यान से सुनते चलिएगा और समझते चलिएगा। इसीलिए मैं बोल रही हूँ वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा, ताकि इस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन पूछे तो आप लोग छोड़ करना है, हर एक क्वेश्चन को आप लोग हंड्रेड परसेंट करेक्ट बना कर आए। So now without any delay let's go to start. आप लोग देख सकते हैं लंबा चौड़ा मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ, काफ़ी लंबा चौड़ा लिखी हूँ क्योंकि तीन चैप्टर जो है ना एक ही वीडियो में कंप्लीट कर रहे हैं और हो सकता है थोड़ा सा वीडियो लंबी हो जाए, लेकिन आप लोग को अंत तक बने रह रहे हैं क्योंकि एक वीडियो में तीन चैप्टर हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं, तो थोड़ा सा वीडियो तो लंबी हो जाएगी, लेकिन ऑल मतलब ऑल टॉपिक कंप्लीट करेंगे, शॉर्टकट में ही लेकर चलेंगे, लेकिन हर एक पॉइंट मैं आप लोग को कवर करा दूंगी, ठीक है ना। तो इसीलिए मैं बोल रही हूँ सबसे पहले तो आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लीजिए और मैं आप लोगों को एक राय ज़रूर दूंगी कि जब मैं आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेने का मौका दे रही हूँ ना, तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें और उसके बाद से जाकर जिरॉक्स करवा लें। इससे फ़ायदा ये होगा कि आप लोग उस जिरॉक्स से रिवीजन कर पाएंगे। हर एक चैप्टर में आप लोगों को पढ़ाई हूँ और हर वीडियो में हर चैप्टर का कंटेंट जो होता है वो मैं बोर्ड पर लिख देती हूँ और हर वीडियो में मैं आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेने का मौका देती हूँ। तो अगर आप लोग हर एक चैप्टर का स्क्रीनशॉट लेकर उसका जिरॉक्स निकलवा कर रखे रहेंगे ना, तो आप लोगों को अलग से नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप लोग आसानी से उसी से रिवीजन कर पाएंगे। स्मार्ट स्टडी कीजिए, इससे आप लोग बहुत ही कम समय में बहुत ही बेहतर स्कोर कर पाएंगे। तो ये एक तरह से मेरी तरफ से आप सभी लोगों के लिए राय है कि आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें, उसके बाद से ज़िरॉक्स करवा लें, ठीक है ना। लिखने की, नोट्स बनाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए अब हम लोग एक एक करके तीनों चैप्टर को समझ लेते हैं और कंप्लीट कर लेते हैं एकदम बेहतरीन ढंग से। 17वें चैप्टर का नाम है Manazir qudrat, इसको manazire fitrat भी कहते हैं। अब देखिए क्वेश्चन एग्जाम में पूछ दिया था कि manazire fitrat के शायर कौन है, ऑप्शन में दिया था chakbast. चलिए ठीक है, मतलब इस नज़्म के जो शायर है वो chakbast है, कोई बात नहीं है। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट जो है ना कंफ्यूज हो गए थे कि ये manazire fitrat कहाँ से चैप्टर आ गया, मैम तो पढ़ाई ही नहीं है manazire fitrat, और वो क्वेश्चन को उसी तरह छोड़कर चले आए थे, आंसर नहीं लगाए थे। बताइए कितनी बड़ी बेवकूफ़ी की बात है। Manazir qudrat बोलिए या फिर manazire fitrat बोलिए, बात एक ही है, मैं आप लोगों को हर बार बताई हूँ, एक बार फिर से मेरी बात को ध्यान से सुन लीजिए। मनाजिर जो है ना, मंजर का जमा यानी कि प्लूरल वर्ड है।
मंज़र मतलब दृश्य, और मंज़र का ही जमा होता है मनाजिर, और कुदरत का मतलब होता है प्रकृति, नेचर। यानी कि इस चैप्टर में प्रकृति का दृश्य दिखाया गया है, नेचर का सीन दिखाया गया है। और कहाँ के? तो देहरादून के। यानी कि देहरादून जो है ना, इस चैप्टर के जो शायर है वो देहरादून घूमने के लिए गए रहते हैं, और देहरादून जब जाते हैं तो वहाँ की पहाड़ी घाटी को देखकर इन्हें बहुत ही मतलब शांति का अनुभव होता है। वहाँ का माहौल, वहाँ का आब हवा इन्हें बहुत रास आती है, यानी कि वहाँ का क्लाइमेट, वहाँ का नेचर इनको बहुत ही अच्छा लगता है। और देहरादून की पहाड़ी घाटियों और वहाँ के नेचर यानी कि प्रकृति का दृश्य जो है ना इस नज़्म में दिखा दिया, यानी कि नज़्म के तौर पर लिख कर बताए हैं कि देहरादून में किस तरह की प्रकृति है, किस तरह का नेचर है, ठीक है, वहाँ का किस तरह का माहौल है, पहाड़ी घाटियों के बारे में, वहाँ के मतलब प्रकृति का, देहरादून के प्रकृति का दृश्य दिखाए हैं। इसीलिए इस चैप्टर का टाइटल, इस नज़्म का टाइटल क्या दे दिए हैं शायर, तो Manazir qudrat, यानी कि कुदरत का मंजर, कुदरत का दृश्य, या फिर manazire fitrat बोलिए, बात एक ही है। तो अगर आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि manazire fitrat के शायर कौन है, तो chakbast ज़रूर लगाइएगा। अब मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग बेहद समझदार है, समझ गए होंगे। अगर क्वेश्चन इस तरह से भी पूछता है कि Manazir qudrat के शायर कौन है तो भी chakbast, या फिर manazire fitrat के शायर कौन है तो भी chakbast. और ये क्या है, एक नज़्म है। सबसे पहले हम लोग chakbast के बारे में जितना भी डिटेल्स, यानी कि शायर के बारे में जो भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है, उन सभी डिटेल्स को समझ लेते हैं, क्योंकि शायर से तो हंड्रेड परसेंट आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। चैप्टर से तो मान लीजिए कम ही क्वेश्चन उठाएगा, लेकिन ज़्यादातर राइटर से क्वेश्चन पूछता है। तो चलिए इनके बारे में सारा डिटेल समझ लेते हैं, उसके बाद से इस नज़्म को पढ़कर मैं आप लोगों को अर्थ बता दूंगी क्या क्या बताए हैं इस नज़्म में, कहाँ मतलब देहरादून के बारे में क्या क्या मतलब क्या क्या क्वालिटी और वहाँ के जो कुदरत का मंज़र दिखाए हैं वो किस तरह का है, ये मैं आप लोगों को पढ़ूंगी और बताऊंगी, तशरीह कर दूंगी, ठीक है। सबसे पहले chakbast के बारे में समझते हैं। इनका पूरा नाम है पंडित बर्ज नारायण, ठीक है ना। chakbast का पूरा नाम क्या है? पंडित बर्ज नारायण, लेकिन ये मशहूर हो गए थे chakbast के नाम से, ठीक है। इनकी पैदाइश हुई थी अट्ठारह सौ बयासी ईस्वी में यूपी के फैज़ाबाद में, लेकिन ये बचपन में ही लखनऊ चले गए थे। याद रखना है, chakbast का पूरा नाम पंडित बर्ज नारायण है, लेकिन ये मशहूर हुए थे chakbast के नाम से। इनकी पैदाइश हुई थी अट्ठारह सौ बयासी ईस्वी में यूपी के फैज़ाबाद में, लेकिन ये बचपन में ही कहाँ चले गए थे? लखनऊ चले गए थे। और इब्तदाई तालीम यानी कि शुरुआती शिक्षा जो है ना लखनऊ में ही इनको मिली, ठीक है ना। अवेकनिंग कॉलेज लखनऊ में इन्होंने दाखिला ले लिया, यानी कि एडमिशन ले लिया, और उन्नीस सौ पाँच में इन्होंने बीए कर लिया। उन्नीस सौ आठ में वकालत का इम्तहान पास के, वकालत का इम्तहान पास करके chakbast जो है ना वो वकील बन गए और बहुत ही फेमस ये वकील बन गए, क्योंकि वकालत करते करते इनको तजुर्बा हासिल होते गया और उसके बाद से क्या हुआ, काफ़ी इनको शोहरत मिली, ठीक है। बहुत ही अच्छे ये वकील बन गए धीरे धीरे देखते ही देखते, और इनके, इनकी चर्चा जो है ना चारों तरफ होने लगी। उसके बाद से क्या हुआ, इनके बारे में और भी दिया गया है कि 9-10 साल की उम्र में इन्होंने पहली गज़ल कही थी। बचपन से ही इनको शेर व शायरी करने का शौक़ था, तो इसीलिए 9-10 साल की उम्र में ही इन्होंने पहली गज़ल लिखी थी, ठीक है ना। और आतिश गालिब अनीस, आतिश गालिब और अनीस, ये तीनों जन जो है ना ये chakbast के टीचर यानी कि उस्ताद हैं। यानी कि याद रखिएगा chakbast किसके शागिर्द है यानी कि किसके स्टूडेंट है, तो आतिश गालिब और अनीस तीनों जन के शागिर्द यानी कि स्टूडेंट है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में एक मुकदमा के सिलसिले में जो है ना chakbast कहाँ गए थे, रायबरेली गए थे। याद रखना ये इंपॉर्टेंट है, ज़रा यहाँ पर ध्यान से समझिए। जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कि उन्नीस सौ आठ ईस्वी में chakbast जो है ना वकालत का इम्तहान पास करके वकील बन गए और धीरे धीरे ये वकालत करना स्टार्ट किए तो इनका चर्चा जो है ना चारों तरफ होने लगा और बहुत ही फेमस यानी कि मशहूर वकील बन गए थे। और उसके बाद से उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में ये जो है ना एक मुकद एक मुकदमे के सिलसिले में रायबरेली गए थे, ठीक है। और उसी दिन मतलब रायबरेली जाकर इन्होंने मुकदमा लड़ा और उसके बाद से जीत भी गए। केस जो था इनका, ये मुकदमा जीत भी गए और उसके बाद से उसी दिन लखनऊ जाने के लिए ट्रेन में बैठे हुए थे और उसी वक्त क्या हुआ कि दिमाग पर फालिज का हमला हो गया और इनकी ज़ुबान जो है ना हमेशा के लिए बंद हो गई। एक बार फिर से ध्यान से और आराम से समझिए। देखिए chakbast जो है ना उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में एक मुकदमे के सिलसिले में रायबरेली आए थे। रायबरेली में इन्होंने मुकदमा लड़ा और जीत भी गए। बहुत खुशी की बात है कि जीत गए थे। और फिर उसी दिन रायबरेली से वापस लखनऊ आने के लिए इन्होंने स्टेशन पर आए ट्रेन में जब बैठे थे, ये बैठे थे ना, तो बैठे हुए दिमाग पर उसी वक्त क्या हुआ, फालिज का हमला हो गया। फालिज मार दिया इनको और ज़ुबान हमेशा के लिए बंद हो गई। और शाम सात बजे, सात बज रहा था उस वक्त, शाम सात बजे chakbast का इंतकाल हो गया। सोचिए ये फालिज जो है ना कितना ख़तरनाक चीज़ है, कभी भी कहीं पर भी मार सकती है। तो ये सारा डिटेल्स हो गया chakbast के बारे में। अब चलिए Manazir qudrat, ये जो नज़्म है इसके प्रत्येक लाइन को पढ़कर मैं उसका अर्थ समझा देती हूँ, क्योंकि कोई भी दो लाइन कभी-कभी उठा कर दे देता है आप लोगों के एग्जाम में और बोलता है कि इसका तशरीह कीजिए, तो अर्थ पता रहेगा तभी तो आप लोग तशरीह कर पाएंगे ना। तो चलिए मैं मानी बता देती हूँ। लिखा हुआ है कि फ़िज़ाए कोह में ऐसी हवा समाती है, बशर की रूह को राहत की नींद आती है। जैसा कि मैं आप लोगों को बताई भी कि इस नज़्म में देहरादून के दृश्य यानी कि मंज़र को दिखाया गया है, तो वही यहाँ पर बोला जा रहा है कि देहरादून की जो पहाड़ी घाटियाँ हैं ना, पहाड़ियों घाटियों में ऐसी हवा समाती है ना कि बशर की रूह को राहत की नींद आती है, यानी कि इंसान की रूह को राहत की नींद आती है। बस एक आलम हो चार सितम तारी है, न शोर व शर है न दुनिया की आहवज़ारी है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि बस वहाँ पर चारों तरफ शांति ही शांति है, बस शांति ही शांति, न शोर व शर है न दुनिया की आहवज़ारी है, कहीं पर भी वहाँ पर शोर शराबा नहीं है, और ना ही दुनिया की आहवजारी है। जैसे कि हम लोग जहाँ पर रहते हैं घर पर, तो वहाँ पर चारों तरफ शोर शराबा होता है ना, किसी के चिल्लाने की आवाज़ और दुनिया की आहवजारी लगी ही रहती है, किसी के चिल्लाने की आवाज़, किसी के रोने की आवाज़, और उसके बाद से भोजन बनाओ तो उस, मतलब उसकी अलग ही आवाज़ आती है, गाड़ियों की, ठीक है, मतलब चारों तरफ से आवाज़ें आती रहती हैं, गूंजती रहती है। लेकिन वहाँ पर बिल्कुल अलग है। देहरादून में अगर आप लोग जाओगे तो आप लोग एक बार ये ज़रूर महसूस कीजिएगा। यहाँ पर बोला जा रहा है कि वहाँ पर न शोर व शर है, न दुनिया की आहवजारी है। मतलब वहाँ पर किसी भी तरह का किसी के रोने की आवाज़ नहीं आ रही है, किसी के चिल्लाने की आवाज़ नहीं आ रही है, किसी भी तरह का कहीं भी शोर व शर नहीं है, बस वहाँ पर शांति ही शांति है। असर दिखाता है कुदरत का नगमा दिलगीर, सजर हजर से टपकती है राग की तासीर। यह राग वह है जो मिज़राब का असीर नहीं, यह हर्फ कान के पर्दों में गोशागीर नहीं। बोला जा रहा है कि वहाँ पर जो असर दिखाता है ना, वो कुदरत का नगमा जो है ना वो असर दिखाता है। यानी कि ऐसा लगता है कि कुदरत जो है ना वो नगमा गा रही है, नगमा गा रहा है, ठीक है। शजर हजर पेड़ पत्थर जो है ना, पेड़ पत्थर से टपकती है राग की तासीर। मतलब वहाँ पर जितने पेड़ पत्थर हैं और वहाँ पर जो हवाएं चल रही हैं, ऐसा लग रहा है कि मतलब सभी जो है ना, सभी नगमा गा रही हों और सभी से राग निकल रहा हो, ठीक है। और यह राग वह है जो मिज़राब का असीर नहीं। और ये जो राग सुर वगैरह निकल रहा है ना, ये वो राग है जो किसी, जो मिज़राब का असीर नहीं, जो कि किसी म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट का कोई राग नहीं है। मतलब कि वहाँ का जो राग सुनाई दे रहा है पेड़ पत्थरों से, पेड़ पत्थरों से, उसके बाद से जो वहाँ का कुदरत का, कुदरत जो नगमा सुना रही है, वो जो राग है ना, वो किसी मिज़राब का असीर नहीं। मिज़राब का मतलब होता है म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट, यानी कि म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट जैसे कि गिटार, तबला वगैरह हो गया, इससे जो राग निकलता है ना, इससे बिल्कुल मुख्तलिफ अलग है वहाँ का राग, ठीक है ना। ये हर्फ कान के पर्दों में गोशागीर नहीं, वही सुनेगा उसे दिल गदाज है जिसका, हो दिल में सोच तो रग रग में साज हो इसका। बोला जा रहा है कि वहाँ का जो देहरादून का दृश्य है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। वहाँ का मतलब कुदरत जो नगमा गा रही है और पेड़ पत्थर से जो राग निकल रहे हैं ना, वो राग किसी म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट की से निकलने वाली राग नहीं है, वो बिल्कुल मुख्तलिफ है, बिल्कुल अलग है। और ये राग वही सुनेगा जिसका दिल गदाज हो, जिसका जिसका दिल जो है ना साफ़ हो, जिसका जो बंदा नेक हो, जिसका दिल साफ़ हो, पाक हो, वही इस राग को सुनेगा। हरी में ख़ास में कुदरत की बारयाबी थी, निगाह शौक़ में एक शान बेहिजाबी थी, शरी के जा थी वज़े कदीम कुदरत की, अया थी संग व शजर से कशिश मोहब्बत की, शराब इसे हकीकी से था एक सरशार, शजर था कोह था चश्मा था या मस्त गुब्बार। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो प्रकृति ही थी यानी कि कुदरत, वो चाहती थी कि मैं बेपर्दा हो जाऊं, लेकिन कुदरत ने इस दुनिया में ऐसी ऐसी नायाब और खूबसूरत चीज़ें बना दी ना, जिसे देखकर लगता है कि जब कुदरत ने इन सभी चीज़ों को इतनी खूबसूरत बना दिया है तो सोचो कि इन सभी खूबसूरत चीज़ों और नायाब चीज़ों को बनाने वाला यानी कि कुदरत खुदा कितना खूबसूरत होगा। और इसी वजह से जितने भी पेड़ पत्थर थे, चश्मा, झरना वगैरह थे, सभी खुदा की मोहब्बत में डूबे हुए और शराब के नशे में धुत होकर चाहते थे कि मैं कुदरत को देखूं, ठीक है। और इसी वजह से शराब के नशे में वो धुत थे, ठीक है ना। दरख्त व को है क्या ज़ात पाक इंसा क्या, त्योर क्या है, हवा क्या है, अब्र बारा क्या, ये मौज हस्ती बेदार के अनासिर है, सब एक काफ़िला शौक़ के मुसाफिर है। यानी कि बोला जा रहा है कि दरख्त क्या है, पेड़ क्या है, पत्थर क्या है, पहाड़ क्या है, इंसान क्या है और इंसान की ज़ात पाक क्या है, ये कोई अलग अलग नहीं है, ये सब एक काफ़िले शौक़ के मुसाफिर है। यानी कि इनकी जो शुरुआत है, सफ़र की शुरुआत हो चुकी है, यानी कि इनको कुदरत ने बना दिया है, इस दुनिया पर भेज दिया है, इनकी सफ़र स्टार्ट हो चुकी है। इंसान जो है ना, इंसान को खुदा ने पैदा कर दिया है, यानी कि इंसान जब इस दुनिया में पैदा होता है तो समझिए कि उसका सफ़र स्टार्ट हो गया। उसी तरह इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं ना, खुदा ने उन सबको पैदा किया, सब खुदा ने सबको बनाया, कुदरत ने बनाया है। और इस दुनिया में जितने भी है दरख्त, पेड़ पौधे, इंसान, सभी जो है ना एक ही काफ़िले शौक़ के मुसाफिर है, यानी कि सभी का सफ़र स्टार्ट हो चुका है और उनको अपनी मंजिल तक पहुंचना है, यानी कि सभी एक ही काफ़िले के मुसाफिर हैं। सभी जो है ना एक ही काफ़िले के मुसाफिर है, यानी कि सभी को एक ना एक दिन जाकर अपने मंजिल को पा लेना है, यानी कि एक ना एक दिन हर किसी, हर इंसान का और इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं ना उसका अंत तय है, ठीक है ना। वही बोला जा रहा है कि सभी एक काफ़िले शौक़ के मुसाफिर है। इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं ना उनका सफ़र स्टार्ट हो चुका है और उनकी मंजिल एक है, वो है अंत। मतलब स्टार्ट हुआ है तो सफ़र का अंत भी तो होगा ना, वही बोला जा रहा है। और यह दिल के टुकड़े हैं कुदरत के, इनमें बैर नहीं, सब एक गोद के पाले हैं, कोई गैर नहीं, इन्हीं से नगमा कुदरत है औज़ पस्ती में, सब एक साज के पर्दे हैं बज़्म मस्त, बज़्म हस्ती में। यहाँ पर बोला जा रहा है ये दिल के टुकड़े हैं कुदरत के, इनमें बैर नहीं, यानी कि ये इस दुनिया में खुदा ने जितनी भी चीज़ें बनाई हैं ना, चाहे इंसान हो, पेड़ हो, पौधे हो, पत्थर हो, पहाड़ हो, ज़मीन हो, आसमान हो, तारे हो, जो कुछ भी इस दुनिया में खुदा ने जितनी भी चीज़ों को बनाया है, कुदरत ने जितनी भी चीज़ों को बनाया है, इन ये सभी चीज़ें जो है ना खुदा के यानी कि कुदरत के दिल के टुकड़े हैं, इनमें कोई बैर नहीं है, सब एक गोद के पाले हैं, कोई गैर नहीं है। और सोचो यहाँ पर हम लोग ज़मीन पर, धरती पर रहकर इंसान और इंसान में ही लड़ाई करते रहते हैं और जात पात को लेकर भेदभाव करते रहते हैं, जबकि कुदरत जो है ना, कुदरत जो इस दुनिया में सभी चीज़ों को बनाया है वो खुद जो है ना किसी में बैर नहीं रखता है, किसी में भेदभाव नहीं रखता है। जुदा किसी से भी हस्ती का अपने राज नहीं, कुछ आबशार में और हम में इम्तियाज़ नहीं। यहाँ पर बोला जा रहा है कि हम में और झरने में कोई अंतर नहीं है, क्योंकि झरना भी जो है ना उसका सफ़र स्टार्ट हो चुका है और हम जब पैदा हुए हमारा भी सफ़र उसी वक्त से स्टार्ट हो गया। और झरना जिस तरह गिरते रहता है और आगे बढ़ते रहता है, उसी तरह इंसान भी जो है ना बूढ़ा होते रहता है, मतलब उसकी उम्र बढ़ते रहती है और वो आगे ज़िंदगी में बढ़ता जाता है। तो वही बोला जा रहा है कि इंसान और झरने में कोई अंतर नहीं है, हम में और झरने में कोई अंतर नहीं है, बस थोड़ा सा का अंतर है कि है जिस्म खाक यहाँ उसका जिस्म पानी है, जो रूह है हम में वही उसमें रवानी है। ठीक है, यानी कि बस थोड़ा सा का अंतर है कि जो झरना है ना उसका जिस्म यानी कि बदन पानी से बना हुआ है, जो रूह हम में है उसमें वही रवानी है, जो रूह हम में है उसमें वही रवानी है। और यहाँ पर फाइनली हो जाता है 17वां चैप्टर कंप्लीट। ये पूरा नज़्म मैं आप लोगों को पढ़कर समझा दी। अब चलिए फटाफट 18वें चैप्टर को कंप्लीट कर लेते हैं। 18वें चैप्टर का नाम है India gate और ये भी क्या है, एक नज़्म है। India gate के ऊपर लिखा गया है, जगन्नाथ आज़ाद लिख, लिखे थे और ये तब लिखा गया था जब भारत देश को आज़ादी मिलने वाली थी, तब जगन्नाथ आज़ाद जो है ना India gate नाम के इस नज़्म को लिखे थे। चलिए सबसे पहले जगन्नाथ आज़ाद के बारे में समझ लेते हैं, फिर उसके फिर उसी तरह जिस तरह Manazir qudrat nazm को पढ़कर प्रत्येक लाइन को पढ़कर अर्थ समझाई, उसी तरह India gate को भी ये जो नज़्म है ना इसको पढ़कर अर्थ समझा दूंगी, क्योंकि कोई भी दो लाइन उठाकर आप लोगों के एग्जाम में पूछ देता है तो तशरीह करना ज़रूरी रहता है। इसीलिए मैं आप लोगों को हर एक लाइन नज़्म के प्रत्येक लाइन को पढ़कर और अर्थ समझा देती हूँ ताकि आप लोग तशरीह कर पाएँ। ठीक है ना। जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश हुई थी 5 दिसंबर 1918 ईस्वी को ईसा खेल में, जो कि अभी मौजूदा पाकिस्तान के ज़िला मियांवाली में है। ठीक है ना। तो 1918 को हुई थी जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश कहाँ, ईसा खेल में, और ये कहाँ है, पाकिस्तान के ज़िला मियांवाली में है। इनके वालिद का नाम था क्या, तुलूक चंद महरूम, और इन्होंने मैट्रिक का इम्तहान पास किया था मोहन राय हिंदू हाई स्कूल से। ठीक है ना। मैट्रिक का इम्तहान इन्होंने कब कहाँ से पास किया, मोहन राय हिंदू हाई स्कूल से। वालिद का तबादला रावलपिंडी होने के वजह से ये डीएवी कॉलेज में दाखिला ले लिए थे। देखिए जगन्नाथ आज़ाद के जो वालिद थे ना तुलूक चंद महरूम, याद रखिएगा ये ऑब्जेक्टिव में बहुत पूछता है, बहुत बार पूछा गया है कि जगन्नाथ आज़ाद के वालिद का नाम क्या है। ऑप्शन में डायरेक्ट आप लोगों को जिस भी ऑप्शन में तुलूक चंद महरूम दिखाई दे उसको धीरे से टिक कर देना है। तो इनके जो वालिद थे उनका तबादला ट्रांसफ़र हो गया कहाँ, रावलपिंडी। तो रावलपिंडी चले गए इनके वालिद, और तो जब इनके वालिद गए तो ये भी तो अपने बेटे को साथ ही में तो लेकर जाएंगे ना। तो जगन्नाथ आज़ाद भी रावलपिंडी चले गए और वहीं वहीं पर डीएवी कॉलेज में, रावलपिंडी में ही डीएवी कॉलेज था और उसी डीएवी कॉलेज में इनका दाखिला हो गया, यानी कि एडमिशन हो गया। और 1933 ईस्वी में इन्होंने एफए का इम्तहान पास किया था, बीए इन्होंने किया था गार्डन कॉलेज रावलपिंडी से, और उसके बाद से 1942 ईस्वी में पंजाब यूनिवर्सिटी से फ़ारसी ज़ुबान व अदब में ऑनर्स की डिग्री हासिल कर लिए। कब, 1942 ईस्वी में। कौन से यूनिवर्सिटी से, तो पंजाब यूनिवर्सिटी से। और कौन से मजमून में, तो फ़ारसी फ़ारसी ज़ुबान व अदब में इन्होंने ऑनर्स की डिग्री हासिल की और फिर उसी मजमून से उन्होंने उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में एम ए कर लिया, यानी कि फ़ारसी ज़ुबान व अदब में ही इन्होंने क्या कर लिया, उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में एम ए कर लिया, ठीक है ना। और उसके बाद से ये बहुत ही जगह जाकर मुलाजमत यानी कि जॉब किए थे, लेकिन आखिर में इन्होंने जम्मू यूनिवर्सिटी में सदर शोबा उर्दू का ओहदा मिला और उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी तक वो वाबस्ता रहे और फिर प्रोफेसर बना दिए गए। आखिर में इन्होंने जो लास्ट में जॉब किया था वो जम्मू यूनिवर्सिटी में किया था। किस ओहदे पर, उनका कौन सा पोस्ट था, तो सदर शोबा उर्दू, यानी कि उर्दू का जो डिपार्टमेंट था जम्मू यूनिवर्सिटी का जो उर्दू का डिपार्टमेंट था ना, वहाँ के सदर बने थे, प्रेसिडेंट बने थे। तो सदर शोबा उर्दू का इनको ओहदा मिला, पोस्ट मिला और उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी तक इस पोस्ट से ये जुड़े रहे, लेकिन उसके बाद से इनको प्रोफेसर बना दिया गया, यानी कि उर्दू के डिपार्टमेंट का ये प्रोफेसर बन गए। और आखिरकार इनका इंतकाल हो गया था दो हज़ार चार ईस्वी, कब, पच्चीस जुलाई, पच्चीस जुलाई दो हज़ार चार ईस्वी को दिल्ली में। ये हो गया जगन्नाथ आज़ाद के बारे में सारा डिटेल्स। अब चलिए इस नज़्म को भी पढ़कर मैं आप लोगों को समझा देती हूँ। चलिए इसके स्टार्टिंग में देखिए लिखा हुआ है कि India gate की रिफ़त है निगाहों पे मुहित। बिल्कुल सही बात है, India gate की जो बुलंदी है ना हमारी आंखों पर छाई हुई है, ठीक है ना। India gate वह तारीख़ का एक बाब जलील, India gate वह फरंग की तामीर जमील, India gate वह अग़यार की नुसरत का निशा, India gate वह अपनों की ग़ुलामी की दलील। देखिए इस नज़्म में जगन्नाथ आज़ाद जो है ना बताने की कोशिश किए हैं और यहाँ पर ये बता रहे हैं कि India gate वह तारीख़ का एक बाब जलील, India gate व फरंग की तामीर जमील। देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि India gate की बुलंदी जो है ना हमारे निगाहों पर मुहित है, हमारे नज़रों पर छाई हुई है। हम किस बात की खुशी मनाएं और किस बात की दुखी मनाएं हमें खुद समझ में नहीं आ रहा है। हमें पता है कि हाँ India gate जो है ना, हम मतलब आप यूँ कह सकते हैं कि बहुत बड़ी इमारत है और ये गर्व की बात है कि India gate इतनी बड़ी इमारत जो है ना इंडिया में है, ठीक है। लेकिन दुख इस बात का भी तो है ना कि इस India gate के बनाने वाले फिरंगी थे, यानी कि अंग्रेज़ थे, जो कि अपने ही हमारे ही देश के जो गरीब लाचार लोग थे उनसे उन पर जुल्म करके उन पर जुल्म करके ये India gate बनवाए थे। तो वही बोल रहे हैं कि मैं किस बात की खुशी मनाऊं और किस बात का दुख मनाऊं। इस बात की खुशी मनाऊं कि चलो India gate इतनी बड़ी इमारत हमारे भारत में है, या फिर इस बात की दुख मनाऊं कि हमारे इस India gate के बनाने वाले जो है ना, इस India gate को बनाने वाले अंग्रेज़ हैं और अंग्रेज़ों ने हमारे ही देश के देशवासियों को ग़ुलाम बनाकर उन पर जुल्म ढहाकर ये India gate बनवाया था। क्या इस बात की हम दुखी मनाएं? India gate वह तारीख़ का एक बाब जलील। India gate जो है ना हमें याद दिलाता है हमारे जलील की, मतलब हमारा जो जलील, जब India gate अंग्रेज़ जो है बनवा रहे थे तो ये हमारे लिए एक जलील ही की बात है ना कि हमारे खुद मतलब देश के देशवासी ही खुद मजदूर बनकर लाचार पड़े हैं और India gate को बना रहे हैं। और ये India gate व फरंग की तामीर जमील और India gate व अगियार की नुसरत का निशा, India gate व अपनों की ग़ुलामी की दलील। बोला जा रहा है कि India gate ये एक निशानी है किसकी? तो फिरंगियों की, फिरंगियों की कामयाबी की निशानी है, क्योंकि फिरंगियों अंग्रेज़ों ने ही ये बनाया है। और India gate वो अगियार की नुसरत का निशान, ठीक है, यानी कि ये एक निशान है। India gate जो है ना ये एक निशान के निशान है, ये हमें याद दिलाता है कि ये जो है ना India gate को गैर ने, अगियार गैर ने बनाया है, यानी कि फिरंगियों ने बनाया है, उसने हमारे ही देश के देशवासियों पर जुल्म करके बनवाया है। और India gate वो अपनों की ग़ुलामी की दलील, यानी कि ये India gate हमें ये दलील देता है, याद दिलाता है कि इस India gate को जो है ना हमारे देश के देशवासी जो है ना ग़ुलाम बनकर बनाए थे, यानी कि ग़ुलामी की दलील देता है कि हमारा देश एक वक्त ग़ुलाम था अंग्रेज़ों का, इसकी दलील देता है India gate. किशोर हिंद के जवाज़ मुबान वतन, खून से सिंचने निकले हैं पैराइयों का चमन, एक सैलाब शुजाअत का बढ़ा आता है, कहीं दजले की लहरें हैं कहीं अमवाज चमन। वही जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कि jagan Nathan Azad ये नज़्म तब लिखे थे जब हमारे भारत देश को आज़ादी मिलने वाली थी, तो वही बोला जा रहा है कि एक सैलाब शुजाअत का बढ़ा आता है। अब सभी के अंदर जो है ना भारत देश को आज़ादी दिलाने की जोश जुनून पैदा हो गई है। अब सभी जो है ना हमारे देश के देशवासी खून से सींचने निकले हैं पैराइयों का चमन, ठीक है। वाह क्या जोश तहव्वुर का है अशद गनी, हर कदम से है अय्या हसरत शमशीर ज़नी, भूख हर शख्स को जाबाज बना देती है और अफला से रहे मंजिल हुब्बुल वतनी। बोल रहे हैं कि वाह क्या जोश तहव्वुर का है अशद गनी, हर कदम से है अय्या हसरत शमशीर ज़नी, भूख हर शख्स। बोला जा रहा है यहाँ पर कि बहुत ही जुनून है हमारे भारत देश के देशवासियों के अंदर अपने भारत देश को आज़ादी दिलाने की, लेकिन लेकिन वो क्या रहा है, लेकिन फिर भी हमारे भारत देश के देशवासी क्यों नहीं आज़ादी दिला पा रहे हैं? क्योंकि एक मजबूरी है। मजबूरी क्या है? भूख। भूख हर शख्स को जाबाज बना देती है और अफला से रहे मंजिल हुब्बुल वतनी। भूख एक ऐसी चीज़ है ना कि इंसान को जाबाज बहादुर भी बना देती है और एक पल में भूख इंसान को राक्षस भी बना सकती है, ठीक है ना। तो वही बोला जा रहा है कि भूख हर शख्स को जाबाज बना देती है और अफला से रह, रहे मंजिल हुब्बुल वतनी। और इंसान जो है ना, इंसान और उसकी मंजिल के बीच जो सबसे बड़ी रुकावट आती है ना, वो होती है गरीबी। ये भूख जो होती है ना, इंसान गरीब होने की वजह से वो अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच पाता है। सोचिए जितने भी भारत देश के देशवासी थे उनकी गरीबी के कारण ही तो मतलब वो आवाज़ नहीं उठा पा रहे थे अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़।
ठीक है ना, क्योंकि अंग्रेज़ का दबदबा चल रहा था उस वक्त, अगर कुछ भी बोलेंगे अंग्रेज़ उनको, उन पर जुल्म ढाने लगते थे। तो गरीबी सबसे बड़ी रुकावट थी भारत को आज़ादी दिलाने, मतलब अपने मंजिल तक पहुंचने के बीच में जो सबसे बड़ी रुकावट आ रही थी वो क्या थी? गरीबी, ठीक है ना। वही बात यहाँ पर बोला जा रहा है। और सामने दीदा मुश्ताक के मौजूद है क्या, जिंदगा ज़िंदगानी के ख़जाने से ये मफ़कूद है क्या, औज़ अफलाक तेरी मंजिल मकसूद है क्या, India gate की रिफ़त है निगाहों पर मुहित। वही बोला जा रहा है कि ये जो सामने India gate है ये हमारी ज़िंदगी के ख़जाने में एक नायाब ख़जाना है। मतलब कि चलो इसकी रिफ़त जो है ना, बुलंदी हमारे निगाहों पर मुहित है, लेकिन अब हम क्या करें, इसकी खुशी मनाएं कि ये India gate हमारे देश में है, भारत देश में है, या फिर इस बात की दुख मनाएं कि इसको बनाने वाले अंग्रेज़ थे, कोई गैर था जो कि हमारे ही देश के देशवासियों पर जुल्म करके बनवाया था। यानी कि India gate दलील देता है कि हम, यानी कि भारत देश जो है ना, वो कभी अंग्रेज़ों का ग़ुलाम भी था। और यहीं पर हो जाता है ये नज़्म का दी एंड। अब चलिए फटाफट 19 जो उन्नीसवां चैप्टर है इसको समझ लेते हैं। अब देखिए ये मैं आप लोग को शॉर्टकट में बताते चल रही हूँ ताकि हर एक एक आप लोग पॉइंट समझ भी जाए और कम समय में आप लोग ज़्यादा नॉलेज गेन कर, कर पाए। सत्रह अठारह चैप्टर कंप्लीट हो गया, कहीं से भी क्वेश्चन पूछेगा आप लोग हंड्रेड परसेंट टिक करके आइएगा। चैप्टर से तो बहुत कम पूछे जाते हैं, लेकिन राइटर के बारे में जितना भी डिटेल्स बताई हूँ ना, ये हर एक पॉइंट याद रखना ज़रूरी है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। उन्नीसवां चैप्टर का नाम है Ham naujawan hai, जो कि ये भी एक नज़्म है और लिखने वाले हैं परवेज़ शाहदी, यानी कि नज़्म निगार कौन है, परवेज़ शाहदी। तो सबसे पहले परवेज़ शाहदी के बारे में समझेंगे। इनका पूरा नाम जो है ना सैयद इकराम हुसैन था और ये शुरुआत में तखल्लुस इकराम रखते थे, यानी कि शुरुआत में जब ये शेर व शायरी लिखा करते थे ना, लास्ट लाइन में जो नाम यूज़ करते थे वो इकराम यूज़ करते थे, लेकिन बाद में इन्होंने अपना तखल्लुस चेंज कर दिया और परवेज़ लगाना स्टार्ट कर दिया। यानी कि परवेज़ शाहदी का तखल्लुस क्या है, तो परवेज़। अगर ऑप्शन में दिखाई देगा परवेज़, क्वेश्चन पूछेगा कि परवेज़ शाहदी का तखल्लुस क्या है, ऑप्शन में दिया रहेगा परवेज़, धीरे से टिक कर देना है, ठीक है ना। तो स्टार्टिंग में ये इकराम तखल्लुस रखते थे, लेकिन बाद में अपना तखल्लुस चेंज कर दिया और परवेज़ लगाना स्टार्ट कर दिए। इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था सैयद अहमद हुसैन और परवेज़ तखल्लुस लगाने की वजह से ही ये परवेज़ शाहदी के नाम से मशहूर हो गए, ये भी याद रखिएगा। वालिद का नाम जैसे कि मैं आप लोगों को बता दी सैयद अहमद हुसैन। पैदाइश जो है ना तीस सितंबर उन्नीस सौ दस ईस्वी को पटना के लोधी कटरा में हुई थी इनकी, ठीक है ना। ये लोधी कटरा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है, ये याद रखिएगा। उसके बाद से मदरसा निज़ामिया उर्दू फ़ारसी अरबी, मदरसा निज़ामिया से जो है ये उर्दू फ़ारसी और अरबी की तालीम हासिल किए थे। उर्दू फ़ारसी अरबी की शिक्षा इन्होंने कहाँ से ली, तो मदरसा निज़ामिया से लिए थे, ठीक है ना।
और मैट्रिक का इम्तहान जो है ना इन्होंने पास किया था उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी को कलकत्ता यूनिवर्सिटी से। फिर ये पटना आ गए, मतलब मैट्रिक का एग्ज़ाम पास करके ये पटना आ गए और पटना यूनिवर्सिटी से उन्नीस सौ तीस ईस्वी में ऑनर्स की डिग्री हासिल की। उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में इन्होंने एम ए उर्दू सब्जेक्ट से किया। उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में इन्होंने एम ए ही किया फ़ारसी सब्जेक्ट से और फिर उसी साल कलकत्ता वापस आ गए। ठीक है, कलकत्ता वापस आने के बाद चंद दिनों के लिए ये इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल बने थे, यानी कि स्कूल के ये इंस्पेक्टर भी हुए थे। लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में इनको उर्दू के लेक्चरर के तौर पर जो है ना बहाल कर दिया गया और ये उन्नीस सौ सैंतालीस में उर्दू के लेक्चरर बन गए। कौन से कॉलेज में? तो सुरेंद्र नाथ कॉलेज कलकत्ता में ही, ठीक है ना। देखिए उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में फ़ारसी सब्जेक्ट से एमए करने के बाद जब ये कलकत्ता आ गए तो कलकत्ता में चंद दिनों के लिए, यानी कि कुछ दिनों के लिए इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल भी हुए थे। लेकिन उसके बाद से उन्नीस सौ सैंतालीस में, ठीक है ना, उन्नीस सौ सैंतालीस में ये उर्दू के लेक्चरर बन गए सुरेंद्र नाथ कॉलेज कलकत्ता के, ठीक है ना। उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में ये शोबा उर्दू कलकत्ता यूनिवर्सिटी से वाबस्ता रहे, यानी कि उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में ये शोबा उर्दू कलकत्ता, यानी कि जो उर्दू का डिपार्टमेंट कलकत्ता में उर्दू का डिपार्टमेंट था ना, ज़रा आप लोग यहाँ पर ध्यान से समझिए एक बार फिर से, उन्नीस सौ अंठावन में परवेज़ शाहदी कलकत्ता यूनिवर्सिटी जो था ना, वहाँ के कलकत्ता यूनिवर्सिटी के उर्दू के डिपार्टमेंट से जुड़े रहे हैं। कब? उन्नीस सौ अंठावन में। और उसी दौरान इनकी शादी हो गई फजीलतुन्निसा बेगम से, ये याद रखिएगा। और फिर क्या हुआ, ये शेर व शायरी की तरफ माइल हो गए, यानी कि शेर व शायरी लिखने लगे। इनका शेरी मजमुआ का नाम दिया गया है, शेर व शायरी की किताब का नाम याद रखना है। पहला है रक्स हयात और दूसरा है तशलीस हयात, ये याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। दो ही तो दिया गया है, शेर व शायरी की किताब का नाम दो दिया गया है और दोनों का नाम मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। पहला है रक्स हयात और दूसरा है तसलीस हयात। ये सब्जेक्टिव में पूछ सकता है, नहीं तो ऑब्जेक्टिव किसी में भी पूछ सकता है, ठीक है ना। और आठ साल की उम्र में ये पहले पहला शेर लिखे थे और पहला शेर पढ़े थे, ये आठ साल, यानी कि आप यूँ कह सकते हैं कि परवेज़ शाहदी को जो है ना बचपन से ही शेर व शायरी का शौक़ चढ़ गया था और ये आठ साल की उम्र में ही पहला शेर जो है ना लिखे थे और पढ़े भी थे। उसके बाद से आगे बढ़ते हैं, लास्ट में इनका इंतकाल हो गया था पाँच मई उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी को मर्ज़ तनफ़ुस और कसरत नोशी के वजह से। आठ पाँच मई उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी को मर्ज़ तनफ़ुस और कसरत नोशी की वजह से। यही होता है, ज़्यादा शराब पीने से क्या होता है, यही होता है आखिर में इंसान की मौत हो जाती है। तो ये ज़्यादा शराब पीते थे जिसकी वजह से इनकी मौत हो गई। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और आजकल शराब से कहाँ नशा, बेकार का शराब बदनाम है आजकल के ज़माने में, वरना तो नशा मोबाइल से भी हो रहा है। बहुत सारे बच्चे, मतलब अभी मैं देख रही हूँ ज़्यादातर जो सबके दिलों पर जो राज कर रहा है ना, और सब जिस नशे में सभी लोग डूबे हुए हैं, अभी का जो इंडिया आप बोल सकते हैं पूरा वर्ल्ड जो है ना जिस नशे में डूबा हुआ है वो है मोबाइल का नशा, ठीक है ना। अब तो बेकार का शराब बदनाम हो गया है।
जी नहीं, हर इंसान को आजकल जितने भी इंसान हैं हर व्यक्ति को नशा है। किस चीज़ का नशा? तो मोबाइल का नशा, बहुत ही ख़राब नशा है। आप लोग एक दिन बिना मोबाइल का रह कर दिखा दीजिए, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है कि आप एक दिन बिना मोबाइल का रह सकें। और रह पा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, मोबाइल का लत नहीं लगना चाहिए, नशा नहीं होनी चाहिए। चलिए आई होप आप लोगों को ये तीनों चैप्टर समझ में आया होगा और यहाँ पर फाइनली हो जाता है तीनों चैप्टर कंप्लीट। और अब अगले वीडियो में हम लोग बीसवां चैप्टर कंप्लीट करेंगे। अब देखिए बीसवां, इक्कीसवां, बाईसवां जो मतलब जितना भी चैप्टर कंप्लीट कराना हो मैं आप लोगों को कंप्लीट करा दूंगी, लेकिन आज के इस वीडियो में फाइनली पूर्ण रूप से तीन चैप्टर कंप्लीट हो गया, यानी कि उन्नीस चैप्टर तक कंप्लीट। ठीक है, आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। समझ में आया है तो कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक तो बनता है, अभी तक आप लोग लाइक नहीं किए ना तो फटाफट लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे फटाफट। आप लोग के जितने भी रिश्तेदार हैं, छोटे बड़े भाई बहन, आप लोग के जितने भी दोस्त हैं, कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं चारों तरफ, उनके पास शेयर कर दीजिए वीडियो को और हो सके तो स्टेटस ज़रूर लगा दीजिएगा। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं ना, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। अच्छा हाँ, आज की इस वीडियो में जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई, तीनों चैप्टर आप लोग पढ़े, कोई भी कंफ्यूजन भी रह गया होगा ना तो कमेंट में लिखकर ज़रूर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कन्फ्यूज़न को क्लियर कर दूँ। ठीक है ना, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।